जीवन को जीना अपने आप में एक साधना है, एक तपस्या है, धर्म का आचरण है। यदि जीवन को बेहतर तरीके से जीना आ जाए तो यही जीवन का प्रबंधन कहलाता है। और यदि हम अपने जीवन को अव्यवस्थित तरीके से जीते हैं, जैसा मन आया उस तरह जी लिया, तो यही जीवन व्यक्ति के लिए स्वच्छंदता कहलाता है। हम में से प्रत्येक व्यक्ति को चाहिए कि हम अपने जीवन को इस तरह से जिएं कि हमारा जीवन हमारे अपने आप के लिए भी सुखदाई हो और दूसरों के लिए भी दुखदाई हो। कवि तुलसीदास जी ने एक प्रसिद्ध वचन कहा है कि परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई। दूसरों का हित साधना इससे बड़ा कोई धर्म नहीं होता और दूसरों का अहित करना इससे बड़ा कोई अधर्म या पाप नहीं होता। जीवन प्रबंधन हमें इस बात की समझ देता है कि हमें वे ही कार्य, वही व्यवहार और वही वाणी का उपयोग करना चाहिए कि जिनके द्वारा हमारा भी हित हो और दूसरों का भी हित हो। कोई भी व्यक्ति ऐसा कार्य जल्दी से नहीं करेगा जिसमें दूसरों का तो हित हो पर अपना अहित होता हो, तो आदमी उस काम को करने से संकोच खाएगा, बचेगा। तो इसलिए धर्म की सीधी सरल परिभाषा यही होनी चाहिए कि व्यक्ति के द्वारा किया गया वह आचरण धर्म है जो स्वयं के लिए भी सुखदाई हो और दूसरों के लिए भी सुखदाई हो, कि जिससे स्वयं का भी मंगल होता हो और दूसरों का भी मंगल होता हो, उस कार्य या व्यवहार का नाम ही धर्म है। धर्म हमें बुनियादी तौर पर यह सिखावन देता है कि हमें अपने प्रत्येक कार्य के द्वारा, क्रियाकलाप के द्वारा औरों के लिए भी सुख का प्रबंध करना चाहिए और अपने आप के लिए भी सुख का प्रबंध करना चाहिए। और उसी सुखपूर्वक जीवन जीने के लिए ही भगवान श्री महावीर ने पाँच व्रत के नाम से अहिंसा, सत्य, अचौर्य, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य के रूप में पंचामृत हम सब लोगों को प्रदान किए। महावीर के द्वारा दिए गए ये पाँच व्रत, पाँच अमृत अपने आप में इस पूरे विश्व के माहौल को पवित्र बनाने में, निर्मल बनाने में, एक दूसरे के लिए सहयोगी और सहभागी बनाने में बहुत बड़ी भूमिका अदा कर सकते हैं। खास तौर पर विश्व शांति, विश्व प्रेम, विश्व भाईचारे की स्थापना के लिए इन पाँच व्रतों की खूब अधिक हमें प्रचार प्रसार, आम जनमानस में इसको नए तरीके से, वैज्ञानिक तरीके से स्थापित करने का प्रयत्न करना चाहिए। जीवन वीणा के तारों की तरह हुआ करता है। हमें वीणा के तारों को साधना होता है कि जैसे वीणा के तार न तो अधिक कसे जाएँ और न ही अधिक ढीले छोड़े जाएँ। व्यक्तिगत तौर पर मैं इस सिद्धांत का हिमायती हूँ और मैं मानता हूँ कि व्यक्ति को न तो अति तप करना चाहिए और न ही अति भोग करना चाहिए। अति तप भी व्यक्ति के शरीर को कृशकाय करता है, तो हमें तन को अधिक तपाने की बजाय अपने मन को अधिक संस्कारित करने का प्रयत्न करना चाहिए। अर्थात हमें तपस्या को तन के साथ जोड़ने की बजाय हमें अपने मन के साथ जोड़ना चाहिए। हम बगैर अन्न के दो दिन दस दिन रह सकते हैं, पर बगैर क्रोध के हम जिंदगी भर रह सकते हैं। बगैर मिठाई खाए हम दो महीने रह सकते हैं, पर बगैर अभिमान किए हम जिंदगी भर रह सकते हैं। तो व्यक्ति को तन का पोषण तो अंततः करना ही पड़ेगा। तो ऐसी स्थिति में हमें अति तप अर्थात अपने तन को ज्यादा कृशकाय या ज्यादा तपाने की बजाय अपने मन के साथ तपस्या को जोड़ना चाहिए। मन के साथ तपस्या को जोड़ने का अर्थ यह हुआ कि हमने अपने क्रोध को काबू किया, अपने विकारों पर संयम बरता, हमने अपने अभिमान को विनम्रता का पाठ पढ़ाया, माया और प्रपंच करने के बजाय हमने संतोष धर्म को अपने जीवन का अंग माना। तो इस तरह से हम लोगों को तन का तप करने की बजाय मन का तप अधिक करना चाहिए। तो हमें अति तप से भी बचना चाहिए और अति भोग से भी हमें बचना चाहिए। प्रकृति के द्वारा प्रदत्त जो भोग परिभोग होते हैं, आहार का सेवन करना है, पेय पदार्थों का सेवन करना है, संगीत या इंद्रियों के विषयों का भोग परिभोग करना है या देह का भोग, भोग परिभोग करना है, हमें इन्हें संयम पूर्वक अपने जीवन में जीने का प्रयत्न करना चाहिए। ये कहीं बेलगाम न हो जाए, ये सभी चीजें कहीं हमारे लिए बेलगाम साबित ना हो जाएँ। तो अति भोग भी हमारे लिए दुखदाई है, कष्टदायी है, असमय में बुढ़ापे को न्योता देने वाले हो जाया करते हैं, हम लोग अकाल मृत्यु के ग्रास हो जाया करते हैं। तो ऐसी स्थिति में मार्ग बेहतर है कि व्यक्ति अपने जीवन के वीणा के तारों की तरह जीवन को साधे। ये खुद को ही निर्णय करना पड़ेगा कि हमें किस तरीके से अपने जीवन को नियोजित करना है कि जिसमें कि हम लोग अपने आप को, जैसे कि एक नट रस्सी पर नृत्य किया करता है, इसी तरीके से हम लोगों को अपने जीवन को संतुलित ढंग से जीना चाहिए। ये जीवन संतुलन के आधार पर चलता है और हमें उस संतुलन को स्थापित करना चाहिए। और यही संतुलन स्थापित करने के लिए ही भगवान महावीर ने अहिंसा पर जरूरत से ज्यादा जोर दिया। महावीर के हिसाब से अहिंसा अपने आप में ही संसार का सर्वश्रेष्ठ धर्म है। अहिंसा अपने आप में ही एक सर्वश्रेष्ठ शास्त्र है। यो समझें कि दुनिया के समस्त तीर्थंकरों के उपदेशों का सार, दुनिया के समस्त अवतार और पैगंबर पुरुषों के संदेशों का सार अगर किसी एक शब्द में लाकर के पिरोया जा सकता है तो वो शब्द है अहिंसा। अहिंसा बिल्कुल वैसी ही है जैसे कि मां का दूध होता है। अहिंसा बिल्कुल वैसी है जैसे वर देने वाला कल्प वृक्ष हुआ करता है। अहिंसा बिल्कुल वैसे ही है कि जैसे कि कोई दीन दुखियों को तारने वाला तीर्थ हुआ करता है। तो यही वो आधार है, यही वो जरिया है कि जिसके जरिए ये धरती टिकी हुई रह सकती है, हम एक दूसरे से प्रेम मोहब्बत कर सकते हैं, दीन दुखियों के लिए मददगार बन सकते हैं, एक दूसरे को गले लगा सकते हैं। यानी कि इंसान अगर इंसान बन सकता है तो अहिंसा के जरिए ही बन सकता है। बगैर अहिंसा के एक इंसान इंसान नहीं हो सकता, एक इंसान शैतान भले ही हो जाए। इंसान को इंसान बनाने वाला तत्व एकमात्र अहिंसा है। हां, अगर इंसान थोड़ा सा और ऊपर उठ जाए, अपने आप को भगवान के रास्ते पर ले जाना चाहे, तो उसके लिए सत्य उसके लिए ब्रह्मचर्य, उसके लिए अनासक्ति या तप त्याग जैसे और भी रास्ते उसके लिए उपयोगी बनेंगे। पर पहला पाया, पहली नींव, पहला पगथिया, पहला पड़ाव, पहला प्रस्थान बिंदु यदि कोई है तो वो एक इकलौता धर्म है और वो है अहिंसा। वायलेंस एंड नॉन वायलेंस, हिंसा और अहिंसा। संसार में आज तक दो ही धर्म रहे हैं। शैतान लोगों का धर्म हिंसा रहा है और इंसान लोगों का धर्म अहिंसा रहा है। राम का धर्म अहिंसा है, रावण का धर्म हिंसा है। कृष्ण का धर्म अहिंसा है, कंस का धर्म हिंसा है। यही हिंसा और अहिंसा का मापदंड चलता रहा है। रावण एक सेकंड में तलवार उठा सकता है, कंस एक सेकंड में किसी पर अत्याचार कर सकता है, पर कृष्ण और राम यदि अपने हाथ में तलवार उठाएँगे, तीर उठाएँगे, धनुष उठाएँगे, वो तभी उठाएँगे जब अहिंसा की हत्या हो रही हो, जब धर्म की हत्या हो रही हो, जब सत्य, जब सत्य का चीर हरण होने लगता है, तभी ये लोग अपनी ओर से हिंसा की गली खोलने की कोशिश करते हैं, वरना ये सभी लोग अहिंसा के अवतार हैं, अहिंसा की पैरवी करने वाले लोग हैं और अहिंसा के ही मित्र हैं। खासतौर पर महावीर तो अहिंसा के ही पैरोकार हैं, सलाहकार हैं। हो सकता है कि दुनिया में कोई व्यक्ति महावीर को ईश्वर का पुत्र या ईश्वर का अवतार माने या न माने, लेकिन सच्चाई तो यह है कि दुनिया का कोई भी व्यक्ति इस बात से इनकार नहीं करेगा कि महावीर अहिंसा के अवतार थे। सच्चाई तो यह है कि जो आदमी अहिंसा का अवतार होता है वो अपने आप ही ईश्वर का पुत्र हो जाया करता है, वो अमृत हो जाया करता है, क्योंकि वो किसी को मारता नहीं है और जो व्यक्ति किसी को मारता नहीं है वही व्यक्ति कभी मरता नहीं है, इसलिए वो अमृत है। जिस व्यक्ति ने सपने में भी कभी किसी चींटी का वध न किया हो, अगर सीता और राम के सामने अग्नि परीक्षा की घड़ी आती है तो सीता यही कहती है कि यदि मैंने मन में भी, सपने में भी यदि राम को छोड़कर अन्य पुरुष का भी अगर विकल्प भी किया हो, विचार भी किया हो, तो ये अग्नि मुझे जला दे, मुझे भस्म कर दे।
यदि मैंने मन वचन काया से केवल श्री राम को ही अपने पति के रूप में, अपने प्रियतम के रूप में, अपने परमेश्वर के रूप में अगर मैंने चुना हो तो यह अग्नि शांत हो जाए। और कहते हैं कि अग्नि शांत हो जाती है। यदि ऐसी ही संकट की।